जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। यूं तो बॉलीवुड से अजीब अजीब सी खबरें बाहर निकल कर आती ही रहती हैं, लेकिन जब ये अजीब गरीब खबरें किसी बड़े सितारे को लेकर हों, वही सितारा जिसको कि पब्लिक अपने सर के ऊपर बिठा लेती है, भले ही वो असली ज़िंदगी में कुछ अच्छा करें या ना करें, लेकिन हाँ सितारा ज़रूर बना देती हैं। तो ऐसे में जब उन्हीं सितारों के घर से कुछ ऐसी खबरें निकल कर सामने आती हैं जो कि काफ़ी डिस्टर्बिंग रहती हैं, तो जाहिर सी बात है कि जो पब्लिक का जो एक ट्रस्ट था उस बंदे के ऊपर, उस स्टार के ऊपर, वो कहीं ना कहीं डेंट होता हुआ दिखाई देता है। वो भी ऐसे समय पर जब काफ़ी बड़ी एक प्रोजेक्ट वाली मूवी जो है वो उनकी लाइन में लगी हुई। अब यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं Amir Khan की, और Amir Khan के ऊपर उन्हीं के भाई ने काफ़ी ज़्यादा संगीन आरोप लगाते हुए कुछ ये बातें कही हैं। बॉलीवुड अभिनेता Amir Khan के भाई Faisal Khan इन दिनों चर्चा में हैं। उन्होंने हाल ही में एक इंटरव्यू में Amir Khan और परिवार के साथ अपने रिश्तों को लेकर खुलकर बात करी। उन्होंने बताया कि कैसे उन्हें घर में बंद करके रखा गया था और जबरन दवाइयाँ दी जाती थी। नवभारत टाइम्स को दिए इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि भले ही उन्होंने आमिर को माफ़ कर दिया, लेकिन वो उस घटना को नहीं भूल सके। फैज़ल ने बताया कि उस समय परिवार वालों से नहीं मिल रहा था क्योंकि मुझे लग रहा था कि मैं मिलूंगा तो लड़ाई झगड़े होंगे, इसलिए मैंने दूरी बना ली थी, मगर उन्होंने उड़ा दिया कि ये पागल हो गया है। वो लोग मुझे जबरन दवा देने लगे। आमिर ने मुझे एक साल तक हाउस अरेस्ट करके रखा, बॉडीगार्ड नियुक्त कर दिया था, मेरा फ़ोन छीन लिया, किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा था, जबरन दवाइयाँ दे रहे थे। मैं 103 किलो का हो गया था। फिर वो लोग मुझे थोड़ी थोड़ी आज़ादी देने लगे तो मुझे लगा कि शायद सुधर जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। वो आगे बोलते हैं कि 2004 में जबरन पकड़ा गया मैं। आमिर ने जो भी कुछ किया वो गैरकानून था। वो पुलिस के साथ आए और मुझसे कहा कि चलना पड़ेगा, नहीं चलोगे तो आपको इंजेक्शन देना पड़ेगा, बेहोश करना पड़ेगा, फिर लेकर जाया जाएगा। तो मैंने कहा कि इतना सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, मैं चल देता हूँ। मुझे लगा कि एक नर्सिंग होम में लेकर जाएंगे, टेस्ट करवाएंगे, फिर डॉक्टर मुझे घर जाने के लिए कहेगा, लेकिन उन लोगों ने तो मुझे कैद ही कर लिया। मेरा पानी में इंजेक्शन देकर दवा देने लगे। मैं अठारह अठारह घंटे तक सोता रहता था, मेरी जान को भी खतरा था। फैज़ल ने बताया कि एक साल के बाद आमिर ने उन्हें छोड़ दिया, जिसके बाद वो आम ज़िंदगी जीने लगे। वो कहते हैं कि मुझे लगा कि अब सब कुछ नॉर्मल हो गया, मगर 2007 में एक दिन फिर आमिर ने मुझे बुलाया और कहा कि मुझे तुम्हारा हस्ताक्षर मतलब सिग्नेचर चाहिए, सिग्नेचर करने के राइट्स चाहिए। तुम्हें कल कोर्ट में जाना है और बोलना है कि तुम पागल हो, तुम अपना कोई फैसला नहीं ले सकते, तभी तुम्हें एक गार्जियन मिलेगा, फिर तुम्हारा हस्ताक्षर का अधिकार मैं ले लूँगा, तुम साइन नहीं कर पाओगे, कुछ भी नहीं कर पाओगे। मैं थोड़ा सा शॉक्ड था कि अब ये क्या हो रहा है। उस समय तो मैंने हाँ बोल दिया, लेकिन फिर मुझे समझ आया कि मेरी फैमिली ही मुझे ख़त्म करना चाहती है। Faisal Khan आगे बोलते हैं कि केस जीत कर साबित किया था कि मैं मेंटल नहीं हूँ। इससे पहले Amir Khan की फैमिली की बात सुनकर कोई भी सामने नहीं आना चाहता था, कोई भी मेरे पक्ष में बोलने के लिए तैयार नहीं था। कोर्ट बंद होने के समय एक शख्स मेरे पास में आया, जिसके बाद कोर्ट ने मुझे हॉस्पिटल भेज दिया। फरवरी में जज ने मेरे पक्ष में फैसला सुनाया और मुझे आज़ाद कर दिया। फैज़ल आगे कहते हैं कि मैंने Amir Khan को माफ़ तो कर दिया, लेकिन भूल नहीं पा रहा कि मेरे साथ इतना बड़ा हादसा हो गया। Amir Khan ने इतना बुरा किया मेरे साथ कि अब मुझे डर लगता है। दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है। बता दें कि फैज़ल जल्द ही एक्टर और डायरेक्टर के रूप में फैक्ट्री नामक एक फीचर फिल्म में नजर आने वाले हैं। गौरतलब है कि Faisal Khan ने इससे पहले 2007 में भी Amir Khan और अपने परिवार पर आरोप लगाया था कि उन्हें जानबूझकर मानसिक बीमारी के लिए दवाइयाँ दी जा रही हैं और एक साल के लिए हाउस अरेस्ट में भी रखा गया था। उसे याद करते हुए फैज़ल ने कहा कि उन्हें जबरन पागल घोषित किया गया करने का प्रयास किया गया था।
उन्होंने कहा कि Karan Johar ने उन्हें उनके भाई Amir Khan के पचासवें जन्मदिन के मौके पर आयोजित पार्टी में ही अपमानित भी किया था। जाहिर सी बात है, अब ये घर के अंदर की बातें होती हैं, लेकिन जब घर के अंदर की बातें इतनी बढ़ जाएं कि घर के अंदर के व्यक्तियों को ही परेशानी होने लगे तो वो बातें बाहर निकल कर आने लगती हैं, और वो जब वही बातें बाहर निकल कर आती हैं तो वो इसी तरीके से हर एक इंसान को परेशान भी करने लगती हैं, जिस तरीके से Faisal Khan की ये बातें परेशान कर रही हैं। Amir Khan अभी कुछ दिनों पहले अपनी पत्नी Kiran Rao से तलाक को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में थे और अब Faisal Khan उनके ऊपर इस तरह के आरोप लगाते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि एक बात ये भी समझनी पड़ेगी कि Faisal Khan की मूवी रिलीज़ होने वाली है, ऐसे में हो सकता है कि वो ये सब बातें शायद सुर्खियों में आने के लिए कह रहे हो, लेकिन ऐसा इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि 2007 का जो मैंने आपको एक किस्सा बताया, 2007 में भी फैज़ल ने कुछ इसी प्रकार के आरोप लगाए थे। तो कोई व्यक्ति अब 2007 से तो तैयारी करेगा नहीं। तो जो लोग ये बोल रहे हैं अब सोशल मीडिया के ऊपर कि भैया फैज़ल झूठा इल्ज़ाम लगा रहा है Amir Khan को, Amir Khan के ऊपर और Amir Khan का सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं, उनके लिए ये बात है कि भाई जब बंदे ने 2007 में भी इस चीज़ का जिक्र किया था तब क्या वो इस मूवी की तैयारी कर रहा था? जाहिर सी बात है नहीं कर रहा होगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। यदि आप लोगों को कुछ कहना तो मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।